नमस्कार दोस्तों, अगर आपने कोविड 19 का वैक्सीनेशन डोज ले लिया है तो इसकी जो सर्टिफिकेट है आप ऑनलाइन ही अपने मोबाइल से डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद अगर उस सर्टिफिकेट में कुछ भी मिस्टेक होती है तो आप इसको ऑनलाइन ही correction कर सकते हो। correction करने के लिए जैसे कि आपका नेम हो गया, या फिर ईयर्स ऑफ बर्थ हो गया, या फिर gender हो गया, या फिर फ़ोटो आईडी नंबर हो गया, आप यहाँ पर ऑनलाइन ही correction कर सकते हो। एक बात का ज़रूर ध्यान में रख लेना कि ये जो correction होगा ये ओनली एक ही बार होगा। ऐसा नहीं कि सर्टिफिकेट को आप बार बार correction करो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एक बार ही होगा correction. चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ कि अपने ही मोबाइल से आप नेम में किस प्रकार से correction कर सकते हो। अगर किसी का नाम अधूरा है, सरनेम नहीं जुड़ा है, तो आप इसको सर, सरनेम भी जोड़ सकते हो। और रही बात correction वाली सर्टिफिकेट के कितने दिन के बाद मिलेगी, तो ओनली पाँच मिनट के अंदर अंदर आप इसको नई वाली जो सर्टिफिकेट है उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों, इस पोर्टल में आपको सबसे पहले तो उसी नंबर के थ्रू लॉगिन हो जाना है जो नंबर आपने रजिस्टर कराया था। इसके बाद से आपको ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा एक ऑप्शन रेज इन इशू पे, इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद से आपको वही नेम चूज़ करना है जो कि आपको correction कराना है। इसके बाद से correction इन सर्टिफिकेट पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि नेम हो गया, ईयर्स ऑफ बर्थ हो गया, gender हो गया और फ़ोटो आईडी नंबर हो गया। तो आपको जो भी correction कराना है उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर नेम में कर लेता हूँ। इसके बाद से नीचे आएंगे और सही नेम यहाँ पर डालेंगे, इंटर करेक्ट नेम। इसके बाद से कंटिन्यू, और जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो फाइनली आपको सबमिट कर देना है। और जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो पाँच मिनट के अंदर अंदर जो भी आपने सर्टिफिकेट में correction कराया होगा आप इसकी न्यू सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल में, या फिर आप इसको डाउनलोड करके किसी को भी व्हाट्सअप या फिर आप सेंड कर सकते हो। तो देखा दोस्तों, इस तरीके से आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, अपने ही मोबाइल से ओनली पाँच मिनट के अंदर अंदर आप अपनी सर्टिफिकेट को correction कर सकते हो अगर कुछ भी मिस्टेक होती है तो।